नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम, मां भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। प्रिय मित्रों और साथियों, जब तक आप जीवन में अपना सम्मान नहीं करोगे ना, आप दूसरों का सम्मान कभी नहीं कर पाओगे। इसलिए स्वयं अपना सम्मान करो। और अपना सम्मान कब होगा? जब आप अपनी श्वासों का सम्मान करोगे। और जब आप अपनी श्वासों का सम्मान करोगे तभी आप अपने जीवन को समझ पाओगे। जो मनुष्य जीवन को नहीं समझेगा वो किसी और को क्या समझेगा। इसलिए अपनी श्वासों को समझो, अपनी श्वासों के साथ रहो, अपनी श्वासों को देखो, यही जीवन का सार है। नमो नारायण। प्रिय दर्शकों, मित्रों और साथियों, हाजिर हूं आपके सामने 10 जनवरी 2022 का राशिफल और पंचांग लेकर। राशिफल पे आऊं उससे पहले Aaj Ka Panchang. पौष शुक्ल पक्ष की अष्टमी, विक्रम संवत 2078, पौष मास की 27 प्रविष्टि, सक्षम उन्नीस सौ तैतालीस, पौष 20, तदनुसार सोमवार 10 जनवरी 2022, सूर्यकालीन तिथि अष्टमी, तिथि का समाप्ति काल दोपहर बारह बजकर चौबीस मिनट, अगली तिथि नौमी होगी। सूर्यकालीन योग शिव योग है, योग का समाप्ति काल सुबह दस बजकर सैंतीस मिनट, अगला योग सिद्ध होगा। सूर्यकालीन करण भवकरण है, करण का समाप्ति काल दोपहर बारह बजकर पच्चीस मिनट, अगला करण बालव होगा। सूर्यकालीन नक्षत्र रेवती नक्षत्र, नक्षत्र स्वामी बुध, और नक्षत्र की समाप्ति का जो काल है वो सुबह आठ बजकर पचास मिनट और अगला नक्षत्र अश्विनी होगा। यानी सुबह आठ बजकर पचास मिनट के बाद चंद्रमा केतु के नक्षत्र में संचरण करेगा। चंद्रमा आज मीन राशि में, आज के जो ग्रह योग हो गए, प्रातःकालीन लगन धनु लगन, लगन में सूर्य और शुक्र, चंद्रमा मीन राशि में, मंगल और केतु वृश्चिक राशि में, बुध शनि मकर राशि में, बृहस्पति कुंभ राशि में, राहु वृषभ राशि में, यह ग्रहों का संचरण। और इसी आधार पर 10 जनवरी 2022 का मैंने राशिफल लिखा है। आज का अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर आठ मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर पचास मिनट तक रहेगा। अवधि बयालीस मिनट है और ये बयालीस मिनट, ये बयालीस मिनट आज के दिन कोई भी शुभ कार्य करने के लिए सबसे उत्तम मुहूर्त है। नमो नारायण। आज का शुभ का चौगड़िया सुबह नौ बजकर बावन मिनट से लेकर ग्यारह बजकर दस मिनट तक। लाभ का चौगड़िया दोपहर तीन बजकर पांच मिनट से लेकर शाम चार बजकर चौबीस मिनट तक। अमृत का चौगड़िया शाम चार बजकर चौबीस मिनट से लेकर पांच बजकर बयालीस मिनट तक रहेगा। आज का राहु काल प्रातः साढ़े सात बजे के नौ बजे तक। राहु काल के दौरान शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया। ये सलाह मेरी और मर्जी आपकी। आज उत्तर दिशा की यात्रा अच्छी रहेगी, लेकिन आज यात्रा पे जाने से पूर्व दर्पण में मुंह देखकर कुमकुम और केसर का तिलक लगाकर यात्रा पर निकलेंगे तो कष्ट कम आएगा। नमो नारायण। बात उनकी करते हैं जिनका आज जन्मदिन है, फिर शादी की सालगिरह। 10 जनवरी आपका जन्मदिन, फिर शादी की सालगिरह। daati maharaj की ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। 10 जनवरी आपका जन्मदिन, 1 और 0 को जोड़ेंगे तो 1 रहेगा, यानी आपका मूलांक है 1।
और 10 जनवरी आपका जन्मदिन हुआ तो आपके जीवन में एक के अंक का कहीं न कहीं कहीं न कहीं प्रभाव देखने को मिलेगा। अंक एक का जो स्वामी ग्रह है वो सूर्य है। एक अंक का जो संबंध है वो सूर्य। सूर्य हमारे सौरमंडल का केंद्र है। सारे समस्त ग्रह और नक्षत्र उपग्रह सूर्य की परिक्रमा करते हैं। सूर्य की ओज के कारण आपका व्यक्तित्व बहुत आकर्षक और सुंदर होगा। शारीरिक रूप से आप हष्टपुष्ट और बलवान होंगे। मूलांक एक वाले व्यक्ति बहुत महत्वाकांक्षी होते हैं और जीवन में कभी हार नहीं मानते। आप संघर्ष से पीछे नहीं हटते हैं और विफलता से नहीं आप घबराते हैं, नहीं छुपाने की कोशिश करते हैं। आप काफी शौकीन प्रवृत्ति के हैं। आप पास धन की कभी कमी नहीं होती। आप ऐश्वर्यशाली जीवन जीते हैं। सभी तरह के सांसारिक और विलासितापूर्ण सुखों को आप भोग करते हैं। आप कर्म प्रधान व्यक्ति हैं। काम करना आपको ज्यादा पसंद। आपकी भाषा पर अच्छी पकड़ है। भीड़ को संबोधित करने और संभालने की क्षमता आपको बहुत है। कार्य क्षेत्र आपका, यदि आप स्वयं का कोई काम करें तो बहुत उत्तम माना गया है। राजनीति, लीडरशिप, नेतृत्व, मैनेजमेंट, ये क्षेत्र आपके बड़े उत्तम है। आप अच्छे नेता भी हो सकते हैं। आप सेना में, पुलिस में, उच्च प्रशासनिक अधिकारी के रूप में बहुत सफल होते हैं। ठेकेदारी का काम, फोटोग्राफी का काम, ग्राफिक डिजाइनिंग का काम, शिल्पकला का काम, ये सब कार्य आपके लिए बड़े उत्तम और बहुत ही अच्छे माने गए। ये था आपका व्यक्तित्व और आपका कार्यक्षेत्र। 2022 आपके लिए कैसा है ये राशिफल मैंने डाल दिया, लेकिन 2022 में आपको कहीं परेशानी नहीं आए, हर रोज क्या उपाय करें, आज के उपाय में gurumantra with daati maharaj मैंने आपके लिए उपाय डाला, उसे जरूर देख लें। अब मैं बात करूंगा ज्योतिषीय सूत्रों की। मैं नवम भाव पे चर्चा कर रहा था साथियों, भाग्य स्थान की बात कर रहा था, और मैं ये चर्चा करना चाहता हूं आपको कि भाग्य स्थान को यदि आप ढंग से समझ लेंगे तो बहुत सी बातें आपको समझ में आएगी। लगन कुंडली के जो नवम स्थान है वो भाग्य स्थान है, और भाग्य स्थान में सूर्य और मंगल ये दोनों ही स्वराशि में विराजमान हो, यानी नवम भाव में 5 का अंक लिखा और वहां सूर्य विराजमान हो, या फिर 1 या 8 का अंक लो और मंगल विराजमान है, 5 नंबर सिंह राशि और 1 और 8 मेष और वृश्चिक मंगल बैठा हो, तो व्यक्ति बहुत ही भाग्यशाली रहता है। जीवन में बहुत प्रगतिशील रहता है, मान सम्मान पद प्रतिष्ठा की प्राप्ति करता है। ऐसा व्यक्ति उच्च शिक्षा को प्राप्त करता है और उच्च पदों पर विराजमान होता है। यदि लगन कुंडली में भाग्य से अष्टम भाव में बैठ जाए, अष्टम भाव नवम भाव का 12वां भाव है, तब व्यक्ति को संघर्ष करना पड़ता है। अपने जीवन को चलाने के लिए बहुत सी बाधाओं का मुकाबला करना पड़ता है। यदि नवम भाव का स्वामी अष्टम में बैठ जाता है, नवम भाव का स्वामी छठे भाव में विराजमान हो जाता है तो काम तो चल जाता है, गाड़ी उसकी ठीक चलती, फिर भी वो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं से धन उधार जरूर लेता है, लेकिन उधार उसकी रुकते नहीं, उधारी चुका देता है।
ऐसे व्यक्ति के शत्रु कम होते हैं। किसी भी जन्मांग में भाग्य स्थान का स्वामी भाग्य से यदि किसी राशि में स्थित हो, ऐसी राशि में हो जहां वो नीच का होता है, तो भाग्य से जुड़ी सफलता उसको प्राप्त नहीं होती। भाग्य में जो ग्रह बैठा है, जो राशि भाग्य में, उसका स्वामी यदि किसी नीच राशि में स्थित हो तो वो सफलता उसको नहीं मिलती जो भाग्य से मिलनी चाहिए। लेकिन ऐसा व्यक्ति जो नीच ग्रह है, जो ग्रह नीच का है, उससे संबंधित वस्तुओं का दान देता है या उसके बीज मंत्रों का जाप करता है, तो उसमें कमी आ जाती है। भाग्य छह आठ बारह में बैठ जाता है तो कभी भी उसका रतन धारण नहीं करना चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। छह आठ बारह में यदि भाग्य विराजमान है या भाग्य प्रतिकूल ग्रहों से दृष्ट है या नीच राशि में विराजमान है, तब भी रतन धारण नहीं करना चाहिए। यदि कोई व्यक्ति चाहता है कि उसका भाग्य उन्नतिशील हो तो ज्योतिष के कुछ उपाय है जिनका सहारा लेना चाहिए। भाग्य से यानी नवम भाव का स्वामी, भाग्य से यानी नवम भाव का स्वामी, मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा। नवम भाव के स्वामी के ग्रह के बीज मंत्र का जाप करना अति उत्तम और लाभदायक माना गया है। और जो भाग्य में स्थान में जो ग्रह बैठा है उस ग्रह के देवता कौन है, उसकी उपासना करना भी भाग्य में प्रगति होती है। नमो नारायण। ये छोटी छोटी बातें थी जो मैं बताना चाह रहा था, लंबा हो जाएगा इसलिए कल और बात चर्चा करूं, लेकिन अब इस समय आपके राशिफल की चर्चा करूंगा। और ये राशिफल आपके नाम राशि, आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। और ये राशि पुरुषों के लिए भी है, महिलाओं के लिए भी है, बुजुर्गों के लिए, बच्चों के लिए। सबसे पहले मैं मेष राशि की बात करूं। मेष राशि वालों, चंद्रमा बारहवें भाव में संचरण कर रहा है और चंद्रमा सुबह आठ बजकर पचास मिनट के बाद अश्विनी नक्षत्र यानी केतु के नक्षत्र में संचरण करेगा। ग्रह गोचर प्रतिकूल है भाई। आज कार्य सफलता के लिए कठिन मेहनत, कड़ी मेहनत, कठिन परिश्रम और संघर्ष करना पड़ेगा। और आज वाणी पर संयम रखना पड़ेगा और ऋण के लेन देन से बचना बहुत जरूरी है। पूंजी निवेश नहीं करे, व्यवसाय विस्तार नहीं करे, जो काम आप हैं उसमें मेहनत करेंगे तभी सफलता मिलेगी। आज धन की कमी आपको परेशान कर सकती। आज गुप्त रूप से शत्रु आपको हानि पहुंचा सकता है और प्रिय वस्तु की हानि की संभावना है, इसलिए सतर्क रहना बहुत जरूरी है। रिश्तों को लेकर सावधान रहे, रिश्तों में कड़वाहट की संभावना है, चिकित्सा का खर्चा हो सकता है। विद्यार्थियों के लिए गोचर प्रतिकूलता का संकेत दे रहा है, शिक्षा में व्यवधान की संभावना नजर आ रही है, लापरवाही नहीं करें। क्या करें? धैर्य और संयम से कार्य करें और नैतिकता का दामन पकड़ कर रखें। क्या ना करें, आज बेवजह की चतुराई नहीं दिखाई। शुभ अंक सात, शुभ रंग पीला, भाग्य मात्र आपके पक्ष में पैंतीस परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है, लापरवाही नहीं करें। मेष राशि वालों, आज प्रातःकाल अपने घर में शुद्ध देसी घी का दीपक जलाई, एक पाठ हनुमान चालीसे का करेगा, बड़ा शुभ रहेगा। नमन बात करते हैं वृषभ राशि की। वृषभ राशि वाले चंद्रमा ग्यारहवें भाव में है और चंद्रमा आज आठ बजकर पचास मिनट के बाद केतु के नक्षत्र में संचरण करेंगे। समय उत्तम है, शारीरिक और मानसिक रूप से अनुकूलता का संकेत नजर आ रहा है। पिछली आर्थिक परेशानियों से छुटकारा मिलेगा, आर्थिक स्रोत बढ़ेंगे, धन प्राप्ति होगी।
बड़े बुजुर्गों का साथ मिलेगा। सुख और समृद्धि में वृद्धि के साथ साथ आप सुख और सफलता आपके साथ होगी। स्वजन और मित्रों से अच्छी निभेगी। विद्यार्थियों के लिए मेहनत का पूर्ण फल उन्हें प्राप्त होगा। यदि आप शिक्षा के क्षेत्र में, खेल के क्षेत्र में, कला के क्षेत्र में, फिल्म इंडस्ट्री में है, सफलता आपका दामन। क्या करें, आज अपनी महत्वपूर्ण वार्ता को अंजाम दीजिए। क्या ना करें, पिता की बात की अवहेलना ना करें। शुभ अंक नौ, शुभ रंग गुलाबी। भाग्य आपके पक्ष में आज पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। और वृषभ राशि वालों, प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत घर में शुद्ध देसी घी का दीपक जलाई, श्री सूक्त का पाठ करें या सुने, बहुत उत्तम रहेगा। यूट्यूब पे मिल जाएगा। नमो नारायण। और बात करते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि दसम भाव में चंद्रमा है और दसम भाव में चंद्रमा अश्विनी नक्षत्र में संचरण करेगा आठ बजकर पचास मिनट के बाद। तो आज नक्षत्र गणना लाभ का संकेत दे रही। कामकाज हो, नौकरी हो, व्यवसाय हो, सुधरता आएगी, रुके हुए काम बनेंगे, धन की प्राप्ति होगी, उच्च लोगों से मित्रता लाभप्रद साबित होगी, कार्य क्षेत्र में सफलता, धन लाभ के अच्छे अवसर मिलेंगे और सरकारी काम बनेंगे, राज्य से मान सम्मान और प्रतिष्ठा मिलेगी। विद्यार्थियों के लिए आज उपलब्धि का दिन है। परीक्षा परिणाम अच्छे रहेंगे, अच्छी संभावनाएं नजर आ रही, मनोवांछित कार्य भी पूर्ण होगा और आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होगा विद्यार्थियों का। क्या करें, कार्यस्थल पर हर जगह जहां आप काम करें नियंत्रण आपके हाथ में हो, इस पर ध्यान रखिएगा। क्या ना करें, दूसरों को अपने कार्य में दखलांदाजी ना करने दें। शुभ अंक पांच, शुभ रंग नीला। भाग्य आपके पक्ष में सत्तर परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। और आज मिथुन राशि वालों अपने घर में श्रद्धापूर्वक शुद्ध देसी घी का दीपक जलाइए, शुद्ध आसन पर बैठिए, गणपति से प्रार्थना करिए, मंगलमय कामना के लिए प्रार्थना करिए और गणेश चालीसा का एक पाठ कर लेना, कल्याण होगा। नमो नारायण। बात करते हैं कर्क राशि। कर्क राशि नवम भाव में चंद्रमा है और नवम भाव में चंद्रमा आठ बजकर पचास मिनट के बाद अश्विनी नक्षत्र यानी केतु के नक्षत्र में है। तो गोचर इस बात का संकेत है धन की प्राप्ति होगी, रुके हुए कामकाज बनेंगे, लेन देन के मसले ठीक रहेंगे, लेकिन आज बुजुर्गों की सलाह पर काम करना और अच्छा लाभ देगा। हाँ, रहन सहन और खान पान में लापरवाही नहीं बरतें। कार्य क्षेत्र पर जो प्रशासनिक अफसर है, जो आपके बॉसेज है, उससे बना के रखें। और आज सफलता के लिए आपको ज्यादा मेहनत करनी पड़ी, दूसरों के भरोसे नहीं रहेंगे तो और अच्छा रहेगा। विद्यार्थियों के लिए शिक्षा के क्षेत्र में सफलता का अच्छा योग है, लेकिन परिवार की बातों पर ध्यान देना विद्यार्थियों के लिए बहुत जरूरी है। क्या करें, आज महत्वपूर्ण बात को गुप्त रखें। क्या ना करें, अत्यधिक आवेश में आकर कोई निर्णय नहीं ले। शुभ अंक चार है, शुभ रंग सफेद है। भाग्य आपके पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। और आज कर्क राशि वालों प्रातःकाल नित्य कर्म में स्नान उपरांत श्रद्धापूर्वक शुद्ध आसन पर बैठिए, पंचोपचार पूजन करिए, भगवान शिव की आराधना करिए और एक पाठ रुद्राष्टकम, एक पाठ रुद्राष्टकम का आप करते हैं तो बड़ा शुभ रहेगा आपके लिए। नमो नारायण। और बात करते हैं रुद्राष्टकम कहाँ मिलेगा, तो यूट्यूब पे मिल लेगा, सुन लीजिएगा, गूगल पे भी मिल जाएगा। नमो नारायण। बात करते हैं सिंह राशि के। सिंह राशि वालों के लिए अष्टम भाव में चंद्रमा, और अष्टम भाव में चंद्रमा आज केतु के नक्षत्र में है, समय प्रतिकूल है भाई। सिंह राशि वालों आज नैतिकता का दामन पकड़िएगा, रिश्तों के प्रति पवित्रता बना के रखें। सामाजिक और वैवाहिक मर्यादाओं का पालन करें। निजी संबंधों को लेकर लापरवाही नुकसान दे सकती। कारोबार में अस्थिरता नुकसान दे सकती है। धन की चिंता है, किसी भी विशेष कार्य में जल्दबाजी नहीं करें, धन हानि की संभावना है। आज अपनों का सहयोग नहीं मिलेगा। खान पान के प्रति भी नियमित और रहेंगे तो अच्छा रहेगा। विद्यार्थियों के लिए समय सावधानी का संकेत दे रहा है। क्या करें, बहुत जरूरी है। अधूरे कार्यों को पूर्ण करने के लिए नीति नियम सिद्धांतों का पालन करें और परिवार को साथ रखें। क्या ना करें, लंबी यात्रा स्वयं वाहन चलाकर नहीं करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग सुनहरा। भाग्य आपके पक्ष में चालीस परसेंट ही लाभ का संकेत दे रहा। भाई परेशानी है, लापरवाही नहीं करें। आज प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत उगते सूर्य के सामने बैठकर, उगते हुए सूर्य जल अर्पित करने के बाद वहीं बैठकर आदित्य हृदय का एक पाठ कर लेना आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा। नमन बात करते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि वालों सप्तम भाव में चंद्रमा है और सप्तम भाव में चंद्रमा केतु के नक्षत्र में संचरण कर रहा है। भाग्य आपके पक्ष में, समय लाभदायक है। अपनों का सहयोग मनोबल बढ़ाएगा। स्व प्रयास से समय पर कार्य पूर्ण होंगे। नौकरी में उन्नति का अवसर मिलेगी। अधिकारी वर्ग प्रसन्न रहेंगे और समाज में आपका मान सम्मान और यश बढ़ेगा। विद्यार्थियों के लिए भी आज पढ़ाई में मन लगेगा और पढ़ाई की रुचि अच्छे परीक्षा परिणाम का संकेत दे रही है। क्या करें, बस कार्य में कोई पूंजी निवेश करना है तो एक बार घर के वयोवृद्ध सदस्यों की सलाह जरूर लें। क्या ना करें, किसी को उधार धन ना दें। आज का शुभ अंक आठ है, शुभ रंग सफेद है। भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। और कन्या राशि वालों आज प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत अपने पूजा स्थान में शुद्ध देसी घी का दीपक जलाया गया और गणपति अथर्वशेष ये यूट्यूब पे मिल जाएगा या गूगल पे है, इसका पाठ करें या सुन लें, कष्ट मिटेंगे। नमन बात करते हैं तुला राशि। तुला राशि वालों चंद्रमा छठे भाव में है और छठे भाव में चंद्रमा केतु के नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं, तो आज पूंजी निवेश का भरपूर लाभ मिलेगा। धन वृद्धि होगी, देश विदेश से अच्छे व्यवसायिक संबंध बनेंगे, सुख के साधनों में वृद्धि होगी, विचार हुए कार्य पूर्ण होंगे और अपनों का पूरा साथ मिलेगा और रोग और ऋण से छुटकारा मिलेगा। कोई कानूनी मसला है तो पक्ष आपका मजबूत रहेगा। विद्यार्थियों के लिए आज अच्छे मौके हाथ में आएंगे। अधिकारियों का, शिक्षकों का, माता पिता का पूर्ण सहयोग मिलेगा और शुभ समाचारों की प्राप्ति भी होगी। क्या करें, किसी जरूरतमंद व्यक्ति की मदद करिए। क्या ना करें, कोई भी कार्य स्वार्थ और ईर्ष्या वश ना करिए। शुभ अंक दो, शुभ रंग नीला। भाग्य आपके पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। और आज तुला राशि वालों प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत अपने पूजा स्थान में शुद्ध देसी घी का दीपक जलाइए। श्रद्धापूर्वक भगवान शिव का पंचोपचार पूजन करिएगा। भाव से बैठकर शिव महिमन स्तोत्र का पाठ सुन लीजिए या कर लीजिएगा, कल्याण ही कल्याण है। नमन में बात करते हैं वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि वालों पंचम भाव में चंद्रमा और पंचम भाव में केतु के नक्षत्र में चंद्रमा है। वाणी पर संयम, संयम और धैर्य से काम करना बहुत जरूरी है। अपनी उच्च आकांक्षाओं को नियंत्रण नहीं रखा तो नुकसान हो जाएगा। कारोबार में कोई बदलना बदलाव ना करे, नौकरी में कोई बदलाव ना करे और कारोबार और नौकरी में मेहनत और परिश्रम करना आज बहुत जरूरी, अन्यथा परेशानी है।
पारिवारिक जिम्मेदारियां बढ़ेगी, यात्रा करनी पड़ सकती है, यात्रा में कोई ज्यादा लाभ नहीं है। आज आय और व्यय को संतुलन बनाकर चलना होगा और विद्यार्थियों को शिक्षा के क्षेत्र में सफलता के लिए आज कड़ी मेहनत और कठिन परिश्रम करना पड़ेगा, तभी सफलता मिलेगी। क्या करें? अपनों को अपने साथ लाने का प्रयास करिएगा। क्या ना करें, शत्रु को कमजोर ना समझे। शुभ अंक सात, शुभ रंग मैरून। आज भाग्य आपके पक्ष में मात्र साठ परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है, थोड़ा संभल के काम करेगा, अच्छा रहेगा। क्या करें? आज अपने घर के पूजा स्थान में श्रद्धापूर्वक हनुमान जी का ध्यान करिए, बजरंगबली का ध्यान करते हुए देसी घी का दीपक जलाइए, एक पाट बजरंग बाण का करिएगा, बड़ा शुभ रहेगा। नमन बात करते हैं धनुराशि। चौथे भाव में चंद्रमा है और चौथे भाव में चंद्रमा केतु के नक्षत्र में है, तो आज पारिवारिक कलह की संभावना है। ग्रह गोचर की प्रतिकूलता इस बात का संकेत दे रही। आज कारोबारी जो स्थिति वो परेशानी से युक्त होगी, अपनों का सहयोग नहीं मिलेगा, धन हानि है, चोट लग सकती है, चोट दिल की भी हो सकती है, धन की भी हो सकती है, गाड़ी भी हो सकती है। गुप्त रूप से कोई भी कार्य नहीं करे, अन्यथा मानहानि भी और नुकसान भी है। और माता के स्वास्थ्य और रिश्तों को लेकर विशेष सावधान रहना पड़ेगा। विद्यार्थियों के लिए समय थोड़ा सा प्रतिकूल है। निजी जीवन में चल रही उठापटक पर थोड़ा सा ज्यादा ध्यान दीजिए, नहीं तो परेशानी बढ़ जाएगी। क्या करें? खान पान के प्रति नियमित रहे। क्या ना करें? किसी को कर्ज न दे और न आज कर्ज ले। शुभ अंक तीन, शुभ रंग पीला। भाग्य आपके पक्ष में चालीस परसेंट का ही लाभ का संकेत दे रहा है, भाई सावधानी बरते। धनुराशि वालों, आज प्रातःकाल नित्य कर्म में स्नान उपरांत अपने पूजा स्थान में शुद्ध देसी घी का दीपक जलाइए, नारायण कवच का पाठ कर लीजिएगा, अद्भुत रहेगा आपके लिए। नारायण कवच यूट्यूब पे मिल जाएगा, सुन लीजिए, गूगल पे भी है। आज नारायण कवच जरूर करिएगा भाई। नमन बात करते हैं मकर राशि। मकर राशि वालों, तीसरे भाव में चंद्रमा है और तीसरे भाव में चंद्रमा लाभ और सफलता का संकेत दे रहे हैं, क्योंकि अश्विनी नक्षत्र में तीसरे भाव में चंद्रमा संचरण कर रहे हैं। कारोबार संबंधी विशेष प्रस्ताव प्राप्त होंगे, रुके हुए धन की प्राप्ति होगी, किसी व्यवसायिक अनुबंध और समझौते की वजह से लाभ मिलेगा और पारिवारिक सुख और सहयोग बना रहेगा और भाई बहनों का अच्छा साथ मिलेगा। कम्युनिकेशन का क्षेत्र, ट्रांसपोर्ट का क्षेत्र, मार्केटिंग का क्षेत्र, सेल परचेज का क्षेत्र आज आपको अच्छा लाभ देगा। और विद्यार्थियों के लिए भी आज खुशखबरी है शिक्षा के क्षेत्र में समय काफी बेहतर होगा, शुभ समाचार की प्राप्ति होगी और विद्यार्थियों के रुके हुए काम भी बनेंगे। क्या करें? तनाव और चिंता से रहित होकर काम पर ध्यान दीजिए, सफलता मिलेगी। क्या ना करें? अपनों को धोखा ना दें। शुभ अंक दो, शुभ रंग पर्पल, भाग्य आपके पक्ष में सत्तर परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। और आज मकर राशि वालों, दशरथ का शनि स्त्रोत W W dot Shanidham dot in पे चल जाएगा, मिल जाएगा, या फिर मेरे यूट्यूब के चैनल पे मिल जाएगा, फिर गूगल पे या यूट्यूब पे मिल जाएगा। दशरथ का शनि स्तोत्र का पाठ करना बड़ा शुभ रहेगा। नमन बात करते हैं कुंभ राशि की। दूसरे भाव में चंद्रमा है और दूसरे भाव में चंद्रमा केतु के नक्षत्र में है, तो थोड़ा सा आज वाणी पर संयम रखना पड़ेगा। आप प्रशासनिक अफसर हैं, आप राजनेता हैं, आज नीति नियमों का पालन नहीं किया तो परेशानी हो जाएगी। धन की चिंता है, लेकिन एक बात बहुत अच्छी है कि आज परिवार आपके साथ खड़ा रहेगा और परिवार के सहयोग से बहुत सी परेशानियां आपकी कम होगी। लेकिन फिर भी वाणी पर संयम रखें, कामकाज पर थोड़ा सा ध्यान दें और सरकारी मामलों में लापरवाही नहीं करें। हाँ, धार्मिक और आध्यात्मिक कार्य करने का अवसर मिलेगा। अपनों की वजह से मन प्रफुल्लित प्रसन्नचित रहेगा, लेकिन सावधानी अपेक्षित है भाई। पूंजी निवेश नहीं करें, आज कोई नए सौदा नहीं करे तो अच्छा रहेगा। विद्यार्थियों को शिक्षा के मार्ग में आ रही बाधाओं से मुक्ति मिल जाएगी और मेहनत बहुत अच्छा रंग लाएगी। क्या करें, अपनों के साथ जीवन में मधुरता बनी रहे, इस बात पर थोड़ा सा प्रयास करें। क्या ना करें, विवादित सौदों में पूंजी निवेश ना करें। शुभ अंक चार, शुभ रंग नीला, भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है आजकल। कुंभ राशि वालों, आज प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत आज श्रद्धापूर्वक शनि पत्नी नाम स्तुति का पाठ करना बड़ा शुभ रहेगा। और शनि पत्नी नाम स्तुति आपको मेरी वेबसाइट भी मिलेगी W W dot Shanidham dot in पर। अब बात करते हैं मीन राशि। चंद्रमा लगन भाव में, और चंद्रमा लगन भाव में आठ बजकर पचास मिनट के बाद अश्विनी नक्षत्र में संचरण करेगा। सुबह सुबह तो बुध का नक्षत्र है, आठ बजकर पचास मिनट अश्विनी नक्षत्र ग्रहगोचर शुभ फलों को देने में समर्थ है। कारोबारी संबंधों में सुधार होगा, नौकरी में अनुकूलता आएगी, नौकरी में वर्चस्व रहेगा, कार्यगति तेज होने से धन और सुख के साधन बढ़ेंगे, जीवन साथी से आपसी मतभेद दूर होंगे और जीवन साथी से आमोद और प्रमोद में समय व्यतीत होगा। मित्रों के साथ भी आज समय अच्छा बीतेगा और मनोनुकूल लाभकारी यात्रा भी है और विद्यार्थियों को परेशानियां, उठापटक, कष्टों से छुटकारा मिलेगा और सफलता भी मिलेगी। पारिवारिक सदस्यों और मित्रों का भरपूर सहयोग आज विद्यार्थियों को मिलेगा और आर्थिक पक्ष को जो बेचैनी थी वो कम हो जाएगी। क्या करें, आर्थिक लाभ के लिए अपनों को साथ लेकर प्रयास करेंगे तो सफलता अधिक मिलेगी। क्या ना करें, स्वजनों से कहा सुनी नहीं करें। शुभ अंक छह है, शुभ रंग हरा है, भाग्य आपके पक्ष में अस्सी परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। और आज मीन राशि वालों, प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत विष्णु अष्टोत्तर नामावली का पाठ करना बड़ा शुभ और बड़ा ही अनुकूल रहेगा। नमो नारायण। ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल जो गणक्षरों पर आधारित था। पुनः मेरा निवेदन कि साहब ये मेरे विचार है, जो आज के ग्रह योगायोग है उनके आकलन के आधार पर मैंने अपना आकलन आपके सामने रखा है और मेरा कोई दावा नहीं, कोई दबाव नहीं, कोई तर्क नहीं, कोई विवाद नहीं कि मेरी बात माने। मानो न मानो आपकी मर्जी, सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका था, आपका है और आप ही का रहेगा। अब मैं आपके सवालों का जवाब दूंगा जो कमेंट आप करते हैं। बहुत से मित्रों ने सवाल किया, सब नौकरी में बहुत परेशानी आ रही, क्या करें। आज सोमवार का दिन है मित्रों, और नौकरी में अनावश्यक परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। छोटा सा उपाय है, लेकिन ये लगातार ग्यारह सोमवार करना पड़ेगा। प्रातःकाल नित्य कर्म से निरोध स्नान उपरांत स्नान उपरांत एक झाड़ू एक झाड़ू मंदिर में दान दे दीजिएगा। बात तो बड़ी छोटी सी है लेकिन लाभ जरूर देगा। समझ में नहीं आएगा लेकिन अनुभव में जो ये 12 सोमवार या 11 सोमवार देके देखेगा कुछ राहत मिल जाएगी। और झाड़ू देने के बाद यदि आप किसी कुत्ते को श्रद्धानुसार दूध अपने हाथों से पिला देते तो और अधिक लाभ मिलेगा। नमन। और बात करते हैं नुस्खों की। अब मैं आपके नुस्खों की बात करूंगा। बहुत से लोगों ने कहा daati maharaj हमारा जो बीपी है वो बहुत ऊपर नीचे रहता है। मित्रों, यदि आपका बीपी हाई रहता है या लो रहता है, एक अद्भुत उपाय है जो कभी खाली नहीं गया, वो है मृत संजीवनी मुद्रा। पहली अंगुली अंगूठे की जड़ में और अनामिका और मध्यमा पे अंगूठा, ये है, आप देख लीजिए आराम से। मात्र 18 मिनट हर रोज प्रातःकाल इस मुद्रा का अभ्यास करना, कुछ नहीं करना, 18 मिनट खाली। और जब मुद्रा लेकर शांत बैठे तो भीतरी भीतर ओम नमः शिवाय, भगवान शिव के षडाक्षरी मंत्र का जाप 18 मिनट इस मुद्रा में कुछ महीने कर लीजिएगा, दवा की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन यदि हाई बीपी है तो साथ में दवा जरूर ले लीजिएगा फिलहाल, लेकिन धीरे धीरे दवा छूट जाएगी। ये अद्भुत मुद्रा जो कभी खाली नहीं गई है। नमो नारायण। पुनः मेरा निवेदन कि ये विचार और आंकलन मेरे अनुभव के आधार पर है, मेरा कोई दावा नहीं, सेकंड ओपिनियन का अधिकार आप ही का है। हाँ, मेरे से कोई भूल हो गई हो दोनों हाथ जोड़कर क्षमा प्रार्थी हूँ। आप सुखी रहें, स्वस्थ रहें, समृद्धिशील रहें। शनि भगवान के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। 30 सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहें, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए। लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है। लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।